Hello dosto, aaj ke is video mein मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपनी नॉइज़ की स्मार्ट वॉच को अपने मोबाइल से कनेक्ट कैसे कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा, जैसे कि स्मार्ट वॉच को मोबाइल से कनेक्ट कैसे करना है, स्मार्ट वॉच में टाइम को सेट कैसे करना है, स्मार्ट वॉच में कॉलिंग फीचर को कैसे इनेबल करना है, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम या किसी भी ऐप की नोटिफिकेशन को स्मार्ट वॉच में कैसे ऑन करना है, स्मार्ट वॉच में कॉन्टैक्ट्स को सेव कैसे करना है और स्मार्ट वॉच में अपना फ़ोटो कैसे लगाना है, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो दोस्तों, नॉइज़ स्मार्ट वॉच को अपने मोबाइल से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको नॉइज़ स्मार्ट वॉच को ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आपको अपने मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करनी होगी। तो आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर सर्च बार में जाकर यहाँ पर आपको सर्च करना है नॉइज़ फिट। यहाँ पर आपको ये वाली एक ऐप मिलेगी। इस ऐप को आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद आपको इस ऐप को ओपन करना है। यहाँ पर आपको इस पर टिक करना है और एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको कंटिन्यू करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको गूगल पर क्लिक करना है और आपको अपनी किसी भी एक जीमेल आईडी से इसमें लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पर मैं एक जीमेल आईडी से यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। ओटीपी डालने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको लोकेशन की परमिशन देनी होगी, तो वाइल यूजिंग दी ऐप इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अलाउ पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपसे ब्लूटूथ ओपन करने के लिए बोला जाएगा, तो यहाँ पर आपको अलाउ पर क्लिक करना है। आपका ब्लूटूथ ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। अब यहाँ पर ये आपकी वॉच को स्कैन करेगा, तो यहाँ पर हमारी जो वॉच है उसका नाम यहाँ पर आ चुका है। इसी तरह से आपकी भी वॉच का नाम यहाँ पर आ जाएगा। तो आपको अपनी जो वॉच है उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर से थोड़ा वेट करना है। आपकी जो वॉच है वो पायरिंग होना स्टार्ट हो गई है, तो आपको थोड़ा वेट कर लेना है। पायर सक्सेसफुल यहाँ पर हो चुकी है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। यहाँ पर लेट्स डू इट पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना नाम डाल लेना है। नाम डालने के बाद नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इनमें से पांच चीज़ें सिलेक्ट कर लेनी है, जो भी आप सिलेक्ट करना चाहते हैं। उसके बाद में नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपनी बर्थ डेट सिलेक्ट कर लेनी है। बर्थ डेट सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है मेन या वुमेन, जो भी हैं आप उसको सिलेक्ट करके कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपनी हाइट सिलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद में यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना वेट सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप डेली कितने स्टेप्स चलना चाहते हैं, कितना गोल रखना चाहते हैं, उसको सिलेक्ट कर लीजिए और नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर हमारी वॉच जो है वो सेटअप हो रही है, तो आपको थोड़ा वेट कर लेना है। अब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो यहाँ पर आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल के ब्लूटूथ की सेटिंग यहाँ पर ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अवेलेबल डिवाइस, इस पर आपको यहाँ पर रिफ्रेश जो बटन है इस पर आपको क्लिक करना है।
यहाँ पर रिफ्रेश होगा और आपकी जो स्मार्ट वॉच है उसका जो भी नाम है वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो आपको अपनी स्मार्ट वॉच के नाम पर क्लिक करना है। यहाँ पर पायरिंग होगी तो आपको थोड़ा वेट कर लेना है। अब यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा तो आपको यहाँ पर टिक करना है। टिक करने के बाद नीचे आपको पायर पर क्लिक करना है। अब आपकी जो स्मार्ट वॉच है वो आपके मोबाइल से यहाँ पर ये देखिए कनेक्ट हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको यहाँ से बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद यहाँ पर आपको इनेबल ऑटो स्टार्ट इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आपको नॉइज़ फिट ऐप को ढूंढना होगा। तो यहाँ पर से ये रहा ऐप नॉइज़ फिट, इस पर जो सामने है इसको आपको ऑन कर देना है। जैसे ही आप ऑन करेंगे ये सबसे ऊपर चला जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं नॉइज़ फिट और ये यहाँ से ऑन हो चुका है। उसके बाद में यहाँ पर से आपको बैक कर देना है। अब दोस्तों आप अपनी स्मार्ट वॉच में देखोगे तो इस तरह से एक क्विक टिप्स का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर आपको स्टार्ट पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर ऊपर को करना है ऐसे, उसके बाद में यहाँ पर नीचे को करना है, उसके बाद में फिर से आपको इस तरह से स्लाइड करना है। तो आपकी जो वॉच है वो इस तरह से ओपन हो जाएगी। अब दोस्तों आप अपनी स्मार्ट वॉच का टाइम देखेंगे तो वो आपके मोबाइल से बिल्कुल मैच कर जाएगा, यानी आपकी स्मार्ट वॉच का जो टाइम है वो यहाँ पर से सेट हो चुका है और आपकी स्मार्ट वॉच में कॉलिंग फीचर भी इनेबल हो चुका है। यहाँ पर मैं आपको एक कॉल करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको वन टू वन पर एक बार कॉल करके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने अपनी स्मार्ट वॉच से वन टू वन पर कॉल कर दी है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपनी स्मार्ट वॉच से किसी को भी कॉल कर सकते हैं। तो आपकी स्मार्ट वॉच में टाइम भी सेट हो चुका है और कॉल फीचर भी इनेबल हो चुका है। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि आपको अपने मोबाइल में नोटिफिकेशंस को कैसे इनेबल करना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर जब आप इस तरह से होम पेज पर रहेंगे तो ऊपर आपको वॉच का आइकन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, नोटिफिकेशन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर ये दोनों डिसेबल हैं तो यहाँ पर फर्स्ट वाले पर आपको क्लिक करना है, उसके बाद में अलाउ पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको नॉइज़ फिट को ढूंढना है, नॉइज़ फिट ये ये रहा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आपको इसे ऑन करना होगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको टिक करना है और ये जो सेकंड चल रही है इतना आपको वेट कर लेना है। ओके पर आपको क्लिक कर देना है। अब ये जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ से ऑन हो जाएगी। उसके बाद में बैक करना है। अब यहाँ पर फिर से आपको डिसेबल पर क्लिक करना है, यहाँ से इसको ऑन कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको मैनेज का एक ऑप्शन मिलेगा, मैनेज पर क्लिक करना है, यहाँ पर ऑल पर क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल में जितने भी ऐप्स होंगे वो सभी यहाँ पर आ जाएंगे। जिस भी ऐप की नोटिफिकेशन आप अपने स्मार्ट वॉच में देखना चाहते हैं उसको आप इस तरह से सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको सेव चेंजेस पर क्लिक कर देना है। अब आपने जो भी ऐप सिलेक्ट किए होंगे वो यहाँ पर आ जाएंगे। तो इन सभी ऐप्स की नोटिफिकेशन आपको आपकी स्मार्ट वॉच में दिखाई देगी। उसके बाद में आपको बैक कर देना है। अब यहाँ पर अगर आप एसएमएस की नोटिफिकेशन भी अपनी स्मार्ट वॉच में देखना चाहते हैं तो इस पर आपको क्लिक करना है।
यहाँ से ऑन करना है और यहाँ पर अलाउ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ से आपको बैक कर देना है। अब ये दोनों ऑन हो चुके हैं तो ऐप की नोटिफिकेशन भी आपके स्मार्ट वॉच में दिखाई देगी और एसएमएस की नोटिफिकेशन भी आपके स्मार्ट वॉच में दिखाई देगी। अब अगर आप कॉल की नोटिफिकेशन को भी अपनी स्मार्ट वॉच में देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कॉलिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और कॉल अलर्ट को यहाँ से इस तरह से ऑन कर देना है, अलाउ करना है, अलाउ अलाउ, तीन बार आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद में आपको बैक चले जाना है। अब आपकी स्मार्ट वॉच में ऐप की नोटिफिकेशन भी ऑन हो चुकी है, एसएमएस की भी और कॉल की नोटिफिकेशन भी ऑन हो चुकी है। यहाँ पर मैं आपको अपने व्हाट्सएप पर एक मैसेज करके दिखा देता हूँ अपने दूसरे मोबाइल से। तो यहाँ पर मैंने अपने दूसरे मोबाइल से व्हाट्सएप पर मैसेज कर दिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल पर मैसेज आ चुका है और स्मार्ट वॉच में भी मैसेज आ चुका है। यहाँ पर जैसे ही मैं ऑन करूँगा स्मार्ट वॉच को तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर आ चुकी है। तो इस तरह से आप अपनी स्मार्ट वॉच में नोटिफिकेशन को भी ऑन कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको अपने स्मार्ट वॉच में कॉन्टैक्ट्स को सेव कैसे करना है। तो उसके लिए जब आप यहाँ पर दोस्तों अपने यहाँ पर होम पेज पर रहेंगे तो यहाँ पर आपको ऊपर वॉच आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे जाना है। नीचे जाओगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा माई कॉन्टैक्ट्स, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको ऐड पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके मोबाइल में जितने भी कॉन्टैक्ट होंगे वो सभी यहाँ पर आ जाएंगे। तो जिस भी कॉन्टैक्ट को आप अपनी स्मार्ट वॉच में ऐड करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कर लीजिए। आप मैक्सिमम आठ कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो कॉन्टैक्ट सिलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद में सेव पर आपको क्लिक करना है। जो भी कॉन्टैक्ट आप सिलेक्ट करेंगे वो यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको सेव चेंजेस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से आपके जो कॉन्टैक्ट हैं वो सक्सेसफुली अपडेट हो जाएंगे आपकी स्मार्ट वॉच में। यहाँ पर मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर इस तरह से आपको स्लाइड करना है, नॉइज़ बज़ पर आपको क्लिक करना है, कॉन्टैक्ट पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जो हमने दो कॉन्टैक्ट यहाँ पर स्मार्ट वॉच में सेव किए थे वो दोनों यहाँ पर आ चुके हैं। तो इस तरह से आप अपनी स्मार्ट वॉच में कॉन्टैक्ट को भी सेव कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको अपनी स्मार्ट वॉच पे अपना फ़ोटो या कोई भी वॉच फेस कैसे लगाना है। तो उसके लिए दोस्तों आपको इस तरह से होम पेज पर आ जाना है इस ऐप में और यहाँ पर नीचे आपको वॉच फेसेस का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर काफ़ी सारे वॉच फेस देखने को मिलेंगे। तो अगर आप इनमें से किसी भी वॉच फेस को लगाना चाहते हैं अपनी स्मार्ट वॉच में तो उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये जो वॉच फेस है वो आपकी स्मार्ट वॉच में अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो वॉच फेस है वो आपकी स्मार्ट वॉच पर लग चुका है। और अगर दोस्तों आप अपना फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो आपको सबसे ऊपर ही ऑप्शन मिलेगा कस्टमाइज वॉच फेस, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको गैलरी का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप फोटोज़ को ओपन कर सकते हैं या गैलरी को ओपन कर सकते हैं। तो मैं गैलरी को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद में यहाँ से आपको अपना फ़ोटो सिलेक्ट कर लेना है जो भी आप लगाना चाहते हैं। यहाँ पर आप उसे जूम कर लीजिए जितना भी आप फ़ोटो लगाना चाहते हैं। उसके बाद में ऊपर आपको राइट का आइकन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर ये जो टाइम है उसको अगर आप नीचे लाना चाहते हैं तो टाइम पोजीशन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर बिलो को सिलेक्ट कर लेना है।
जैसे आप बिलो को सिलेक्ट करेंगे सेव पर क्लिक कर देना है, ये जो टाइम है वो नीचे आ जाएगा। अब नीचे आपको अपडेट वॉच फेस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसे ये जो फोटो है वो आपकी स्मार्ट वॉच में अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट कर लेना है। अब देखिए जो फोटो है वो आपकी स्मार्ट वॉच में अपडेट हो चुका है, लेकिन अभी आपकी स्मार्ट वॉच पर नहीं लगा है। तो उसको कैसे लगाना होगा, उसके लिए आपको ऐसे ऊपर करना है और यहाँ पर आपको सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, सेटिंग पर क्लिक करना है। सबसे ऊपर आपको वॉच फेस का ऑप्शन मिलेगा, वॉच फेस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको ऐसे स्लाइड करते जाना है, सबसे लास्ट में आपको चले जाना है। यहाँ पर आपको आपका एक फ़ोटो दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ये जो वॉच फेस है यानी आपका जो फोटो है वो आपकी स्मार्ट वॉच में इस तरह से लग जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप अपनी नॉइज़ स्मार्ट वॉच को अपने मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं और सभी फीचर को ऑन कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा और वीडियो भी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।